दोस्तों, ये हरियाणवी सांस्कृतिक प्रोग्राम हमारे अजीज रामनिवास राव कापसहेड़ा दिल्ली निवासी, उनकी लाडो बेटी नीतू यादव के मैरिज फंक्शन के महिला संगीत प्रोग्राम में ये कार्यक्रम किया गया है। मेरी सभी से हाथ जोड़ करके ये प्रार्थना है कि इसे एक घरेलू फंक्शन के लिहाज से देखें, कोई भद्दे कमेंट न करें और प्रोग्राम आपको अच्छा लगा हो तो ऐसे साफ सुथरे प्रोग्राम करने की सेवा देने का हमें मौका ज़रूर दें। Thank you, धन्यवाद। जय हरियाणा, जय हरियाणवी, जय भारत।
देख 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 बेटा, देख देख इधर देख इधर।
वीडियो बन फोटो बना रहा है नहीं तो वीडियो वीडियो तो बात करो आपस में।
वीडियो।
हम तो स्टिल खड़े हो गए।
हाँ हाँ बात
हाँ अभी आगे लिया। ये भाई हमारे राव साहब है, क्या नाम है पूरा नाम?
रामनिवास।
रामनिवास राव साहब है, कैमरा कर। आज इनकी बिटिया हमें तरफ कर, आज इनकी जो है बिटिया की शादी रस्म में लेडीज संगीत का प्रोग्राम है। क्या नाम बेटा तेरा? नीतू है। हमारी बिटिया बहुत ही अच्छी प्यारी बिटिया है, इतनी अच्छी पर्सनैलिटी है, मेरे जितनी इसकी हाइट है। और आज इसकी गुड़िया की लेडीज संगीत के प्रोग्राम में मेरे साथ जो Folk Song करती है उषा जांगड़ा, वो आई हुई है।
उषा को ले, उषा को, उषा को, उषा
और हम बहुत बढ़िया प्रोग्राम आप लोगों के बीच में दिखाएंगे और हो सकता है हम यूट्यूब पे भी डाल दें, आप लोग देखोगे तो बड़ा अच्छा लगेगा।
करमवीर, उषा को बुलाओ।
बड़ी अच्छी फैमिली है, राव फैमिली मेरे सामने खड़ी है। ये गुड़िया की मम्मी है। राम राम जी, ठीक हो आप?
एक और मैडम और आ रही है उषा।
और ये जिस हमारी बिटिया नीतू की शादी है, ये उनकी चाची है आंटी, और ये उनकी मम्मी है।
ये नीतू की बहन है छोटी वाली।
ये नीतू से छोटी वाली है।
हाँ नीतू से छोटी।
हाइट ये हमारी बेटी है, क्या नाम बेटा? ये नेहा है, नीतू से छोटी है, राव साहब की बेटी है ये भी। और कौन सी क्लास में पढ़ता है बेटा? ट्वेल्थ क्लास में पढ़ती है। देखो बारहवीं क्लास में पढ़ने वाली गुड़िया है और कितनी हाइट भगवान ने दी है। बहुत अच्छी फैमिली, बड़ा अच्छा परिवार, बहुत बढ़िया लगता है। धन्यवाद। चले जी। ये है ये उषा जांगड़ा जो मेरे साथ हरियाणवी Folk गीतों में रोल करती है, आपको पता है।
आजा मैं
और इसका कहीं ना कहीं फायदा भी हो रहा है क्योंकि हम ये दादी नानी के पुराने टाइम के गीत निकाल के लेके आई हूँ जो मैं प्रोड्यूस करता हूँ।
ओ आगे बाला भी आगे।
आप जुग लगाती है उषा जांगड़ा, उसमें परफॉर्मेंस देती है। तो स्पेशल आज गुड़िया ने अपनी शादी के अंदर स्पेशल फरमाइश की कि फौजी की पार्टी आनी चाहिए, तो हमें कहीं ना कहीं इस चीज़ का फायदा हुआ है। और राव साहब का बड़ा धन्यवादी हूँ कि जो खुले कंपटीशन, खुले प्रोग्राम, नौटंकीबाजी, ऑर्केस्ट्रा ना करवा के बड़ा लेडीज संगीत का प्रोग्राम आप देखोगे यूट्यूब पे, बड़ा अच्छा लगेगा आपको। मैं सभी गीत उस पर चढ़ाऊंगा यूट्यूब पे, तो बड़ा दिल की गहराई से स्वागत करता हूँ राव फैमिली का और हमारी बिटिया का कि हमें याद किया और हम रंग जमा के यहाँ से जाएंगे। चले जी।
और अभी आप लोगों के बीच में मैं शुक्रगुजार हूं परमपिता परमात्मा का, मां सरस्वती का, कि जिसने मेरे को लिखने का और गाने का गुर दिया। उसके बाद मैं शुक्रगुजार हूं रामनिवास राव साहब का कि जिन्होंने आज मेरे को हमारी बिटिया जो नीतू है उसकी शादी समारोह में जो लेडीज संगीत है, ये पहली बार मेरे को प्रोग्राम करते दस पंद्रह साल हो गए और पहली बार ऐसा प्रोग्राम मुझे मिला है जो लेडीजों के अंदर प्रोग्राम करने में आया हूं। और ये जो मेरी सोच थी, जो डीजे वेस्टर्न पॉप गाने चले हुए हैं, ठीक है, वो अपनी जगह है। और मैं जो है आजकल से उषा जांगड़ा जो यहाँ डांस कर रही थी, अभी लहंगा लुगड़ी पहन के आ रही है, उसको लेकर के पुरानी बुढ़िया के टाइम के गीत उठा रहा था मैं, कि ताकि लोगों के समझ में आ जाए, और आ भी गए। और ऐसे ऐसे प्रोग्राम हमें साफ सुथरे पारिवारिक प्रोग्राम मिल रहे हैं, बड़ी खुशी की बात है। तो दिल की गहराइयों से स्वागत करता हूं मैं राव फैमिली का, राव साहब का भी और हमारी बिटिया नीतू का भी, कि जिन्होंने आज हमारे को बुला करके इस मंच के, इस स्टेज के, इस प्रोग्राम के काबिल समझा। और अभी जो है जब तक आप बैठी रहोगी, क्योंकि मैंने बताया था राम निवास जी को कि ये जगह जो है ना छोटी पड़ेगी, हॉल है, लेकिन कहता है कि नहीं फौजी लेडीज संगीत है, ये घर में ही होता है, चलो जैसा भी है और बहुत बढ़िया भीड़ भड़ाका जैसा भी होगा आप लोग एडजस्ट हो जाना। और जब तक आप बोलोगी तब तक प्रोग्राम चलता रहेगा, क्योंकि इस प्रोग्राम में बड़ा आनंद आएगा। लेडीज गीत यहाँ पर गाए जाएंगे। तो सबसे पहले देखो गीते भंगड़े के नाचने वाले गीत तो आप लोगों के बीच में चलेंगे ही चलेंगे। उससे पहले एक गीत सुनाऊंगा मैं बेटियों के बारे में, क्योंकि देखो बेटे की शादी में तो दुनिया इतने रंग चाव लगाती है, लेकिन बेटियों की शादी में ये तो बड़ी अच्छी भाग्यशाली फैमिली है जो बेटियों को इतना बढ़ावा दे रही है, इतना प्यार कर रही है। वरना ऐसे लोग भी है जो बेटियों को इतना बढ़ावा नहीं देते। लेकिन इन बेटियों के बारे में एक गीत मैं आप लोगों के बीच में गाऊंगा पहले, और मैं <clears throat> माफी भी चाहूंगा क्योंकि ऐसी कोई भी लेडीज नहीं होगी ये गीत सुनने के बाद में जो है उनकी आंखें नम नहीं हो जाएगी, क्योंकि ममता चीज ही ऐसी होती है जिनको पता होता है परिवार चीज क्या होता है, बेटी चीज क्या होती है, ममता चीज क्या होती है, उसको पता चलेगा इस भजन की वैल्यू का जो ये भजन मैं गाऊंगा। इसके बाद मैं फिर गिद्दे भंगड़े के भजन गाऊंगा, क्योंकि एक जो बेटी होती है लक्ष्मी होती है घर की। और ये भजन किस टाइम का है, शोर शराबा कम करियो इस भजन के अंदर। ये भजन उस टाइम का है कि अपने देश के अंदर एक बहुत बुरी बुराई है भ्रूण हत्या। भ्रूण हत्या का मतलब है ये एक आध बुढ़िया जे ना समझ में आई हो, कोख में बेरा पाट जावे बेटी है, उसने कत्ल करा देना है। और जब वो माँ ये पाप करवाने के लिए चल देती है तो गर्भ के अंदर उस कन्या की रूह कांप गई। नन्ही सी आवाज में अपनी माँ के कानों में संदेश पहुंचाने की कोशिश करती है, ये माँ एक छोटा सा संदेश दूंगी मैं तन्ने, अगर तेरे समझ में आ जाए तो मन ने जन्म दे दिए माँ, अगर तेरे समझ में ना आवे जो पाप तू करवाएगी खुद भुगतेगी, मेरा के लेवेगी माँ। और वो बेटी गर्भ के अंदर से एक ऐसी पुकार करती है माताओं बहनों, जिसको सुन के जो है आप लोगों की भी रूह कांप जाएगी। एक ऐसा संदेश देती है अपनी माँ के कानों में, और वो क्या संदेश देती है गौर से सुनना, क्या होती है बेटियां। इस भजन को सुनोगे तब आपको पता चलेगा। ये भजन सुन लेना प्यार से, उसके बाद फिर गिद्धे भंगड़े के भजन हमारे माहौल के मुताबिक चलेंगे। किस प्रकार से कैसे क्या बताया।
हाँ बिल्कुल मीठा मीठा बजाइए भाई, ज्यादा मत बजाना। ए माँ मुझे मरवावे ना, आज कोख में कत्ल करावे ना। ए माँ मैं तेरी शान देखना चाहूं सो, हरी गर्भ से बाहर निकल के ये हिंदुस्तान देखना चाहूं सो। ये बोलिए माँ कितनी भाग्यशाली थी मैं, इतना अच्छा भाग्य लिखवा के लेके आई थी भाग्य विधाता से। ये ऐसे देश में जन्म लेने जा रही हूं मैं, ऋषि मुनियों की ये धरती गर्व है जिसको इस माटी के ऊपर पूरी दुनिया को, मैं ऐसे देश में जन्म लेने जा रही हूं माँ। बड़ा मन करता है तेरी शान देखने के लिए, एक बार मुझे जन्म दे दे माँ, मैंने तेरा क्या बिगाड़ा है। और एक बात के द्वारा सुनना क्या फरियाद करेगी वो गुड़िया। थोड़ा सा रास्ता दे दे, हमारे कलाकार आ रही है। अब ये रूप बदल के आई है, ये राव साहब का प्रोग्राम है। ये हिरनी का जो फैशन होता है ना, हिरनियों का गांव में Folk देहाती, उसी गेटअप में नजर आएगी अभी आपको। ये आप लोग तो दिल्ली में आगे शहरों में बस गए, लेकिन इन बुढ़िया ने तो बेरा है पुराने रीति रिवाजा का। जब ये पनघट के ऊपर से पैर के लहंगा लुगड़ी फटकार मारे करती घूंघट की, वो तो टाइम ही अलग था। वो तो अब टेलीविजन में देखने को मिलता है सिर्फ आप लोगों के बीच में। आ जाओ, रास्ता छोड़ दो,
आने दो जी मैडम, आने दो।
दे दियो स्थान थोड़ा थोड़ा। अरे हाँ ए माँ मुझे मरवावे ना, कोख में कत्ल करावे ना। माँ मुझे मरवावे ना, कोख में कत्ल करावे ना। तेरी शान देखना चाहूं सो, गर्भ से बाहर निकल के हिंदुस्तान देखना चाहूं सो। माँ गर्भ से बाहर निकल के हिंदुस्तान देखना चाहूं सो। Very good. और सबसे पहला वो छोरी यूं बोली, माँ एक बार मैंने जन्म दे दे और देखिए चार पांच साल की हो जाऊंगी, तेरे आंगन में घूमती डोलूंगी, इतना इतनी प्यारी लागूंगी, पांच मिनट भी तेरी आंखों से ओझल होगी तो लुगाई ना भूजती आंडेगी, मेरी लाडो कठे गई, मेरी बेटी कड़े गई है, मेरी छमिया ने डई होए, इब तक तूने मेरी शान नहीं देखी माँ, मैंने तेरी शान नहीं देखी। असली तो तने जब मानूंगी जब मैंने जन्म दे के और फिर मेरा गला घोट के दिखा। अभी तक तने मेरी शान नहीं देखी माँ, तेरी ममता जो है ना तने फिर मेरा चलेगा और मैं तेरे कितनी काम आऊंगी जिंदगी में। और वह छोरी पहली बात मैं की बोली, दो चार साल में भाई ने खिलावण जोगी हो जागी, दो चार साल में भाई ने खिलावण जोगी हो जागी, एरी पकड़ के डोरी पालना हिलावण जोगी हो जागी। अले आ जाले पीला झोली दे बुलावण जोगी हो जागी और बांध के पहुंची री भाई काची लावण जोगी हो जागी। अरे सामण की पूर्णमासी वाला ओ सामण की पूर्णमासी वाला वो नान देखण और चाहूं सो। गर्भ ते बाहर निकल के हिंदुस्तान देखना चाहूं सो। अरे गर्भ से बाहर निकल के हिंदुस्तान देखना चाहूं सो। अरे माँ मुझे मरवावे ना, कोख में कत्ल करावे ना। क्या बात है, बेटी पढ़ाओ बेटी खिलाओ बेटी बचाओ। और फिर वह छोरी यूं बोली है, माँ आज तू मुझे कोख में कत्ल करवा रही है, इसके दो ही कारण है माँ, तीसरा कारण नहीं हो सकता। पहला कारण तो खर्चे से डर गई होगी, इस लड़की को जन्म दे दिया, इसकी पढ़ाई लिखाई पे खर्चा लगेगा, इसकी ब्याह शादी पे खर्चा लगेगा, इसके दहेज पे खर्चा लगेगा। ये माँ उस भाग्य विधाता ने मेरा भाग्य लिख दिया, मैं वो साथ लेके आऊंगी। तेरा तो एक ही काम है, मुझे अच्छी तरह से पढ़ा लिखा देना, अच्छे मुझे संस्कार दे देना, बस आगे मैं जाऊं, मेरा काम जाने, तेरे पे बोझ नहीं बनूंगी माँ। और दूसरी बात में वह छोरी के बोली, अरे खर्चे होने से ना डरियो, बिन खर्चे ब्याह हो जाएगा। माँ खर्चे होने से ना डरियो, बिन खर्चे ब्याह हो जाएगा। पढ़ी लिखी बहू आगी मारे यूं अगलिया के चाह हो जाएगा। अरे विद्या के साधन कम थे यूं बोलण ने राह हो जाएगा। और गुण के आगे तो सभी झुके आपे आदर भा हो जाएगा। अरे गुण कर्म और धर्म से आदर मान देखण और चाहूं सो। गर्भ से बाहर निकल के हिंदुस्तान देखना चाहूं सो। हाँ गर्भ से बाहर निकल के हिंदुस्तान देखना चाहूं सो। अरे माँ मुझे मरवावे ना, कोख में कत्ल करावे ना। ये वो कहाँ है अपनी गुड़िया नीतू, कहाँ है? इधर आ बेटा। ये गुड़िया है जिसकी जो है इस फंक्शन में हम आए हैं, शादी समारोह में आज लेडीज संगीत में मुझे बुलाया गया है। याद करो वो दिन जब ये गुड़िया गोदी में खेलती थी, ये ऐसे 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 बढ़ते एकदम बढ़ जाती हैं और अठारह बीस साल में हमें चिंता होने लग जाती है इन बेटियों की। लेकिन एक बात बताना चाहूंगा इन बेटियों के बारे में। इधर आओ बेटा, वेरी गुड, बहुत बढ़िया।
हमें आज बुलाया गया, बड़ी खुशी है। प्रोग्राम तो हम रोजाना करते हैं, इस साइड में आओ। और माँ और बाप आपके मम्मी डैडी की तरफ से मैं बताऊंगा ये बात कितनी प्यारी लगती है उनके लिए ये दो लाइनें जो गुनगुनाऊंगा अभी। जो अपनी बेटियों से प्यार करते हैं, बेटियों से मोहब्बत करते हैं, बेटियों को अपनी जान समझते हैं, जो बोझ समझते हैं, उनके लिए भी है। टेलीविजन के माध्यम से मोबाइलों में सुनोगे अगर ये गाना हम डालेंगे यूट्यूब पे तो वो भी शिक्षा ले लेना कि माँ और बाप जब गोदी में लेते हैं ना बच्ची को तो इतना प्यार करते हैं, इतना प्यार करते हैं। पता है आपको, सभी के बच्चों के सोचो अपनी बेटियों के बारे में, गोदी लेके क्या सोचते हैं पता है? सुन मेरी लाडो बेटी मैं तुझे इतना प्यार दूं, सुन मेरी लाडो बेटी मैं तुझे इतना प्यार दूं, अपने हिस्से की दुनिया में तेरे पे वार दूं, अपने हिस्से की खुशियां सब तेरे पे वार दूं। जब ये बेटियां पैदा होती है बेटा किसी किसी बात चालिया करे लुगाई हो, पता है किसी किसी बात चालिया करे, ध्यान से सुनिए, बड़ी गहराई की बात बताऊंगा मैं। हाँ, हे तू जामी जद सारे बोले, तू जामी जब सारे बोले, पराई है बेटी, ससुराल में तुझे कह देंगे बेगानी जाई है बेटी। तू पैदा हुई जब सारे बोले, पराई है बेटी, ससुराल में तुझे कह देंगे बेगानी जाई है बेटी। ए पीहर की या ससुराल की नीतू तन किस घर की कहूं, लाडो रे मैं तुझे इतना प्यार दूं, अपने हिस्से की दुनिया। मम्मी डैडी जो प्यार करते हैं, सिर्फ सोचते हैं अठारह बीस साल जब तक मेरी बेटी मेरे पास है इतना प्यार दूंगा मेरी बेटी ने, इतना लाड दूंगा मेरी लाडो ने, जिसका कोई अंदाजा नहीं है। उस माँ बापों के लिए बोल रहा हूं मैं। हे सुन मेरी लाडो बेटी थाने इतना प्यार दूं, अपने हिस्से की खुशियां सब तेरे पे वार दूं, अपने हिस्से की दुनिया सब तेरे पे वार दूं। वेरी गुड, ये होती है बेटियां। एक बार जोरदार ताली बजाओ भाई। भाग्यशाली माँ बाप को ऐसी भाग्यशाली औलाद मिलती है, इतने अच्छे संस्कार। Very good. और इसके बाद मैं आप लोगों को बता देना चाहता हूं बेटियां चीज क्या होती है, बेटियों का लाड क्या होता है। ये बेटी मैंने क्यों बुलाई, क्योंकि चार बेटियों का बाप हूं और बेटा नहीं अभी तक। मुझे बहुत, मेरे से ज्यादा ही शायद कोई समझेगा बेटियां चीज क्या होती है। और इन बेटियों को सपोर्ट किया करो जी, आप बैठी रहो, बड़ी जवाबदारी होती है आपके ऊपर। इन बेटियों को सौ परसेंट सपोर्ट करते हो ना, मेरा बेटा बस चलावेगा, घर चलावेगा, बेटियों को इग्नोर कर देते हो, नहीं। इन बेटियों ने अगर सौ परसेंट सपोर्ट करो ना तो बेटियों ने सिर्फ पच्चीस परसेंट सपोर्ट करके देखो, सिर्फ पच्चीस परसेंट साथ दे दो, हंड्रेड परसेंट रिजल्ट आपकी झोली में डालने का काम करेंगी ये बेटियां। हाँ, और फिर बोलती है वो बेटी गर्भ के अंदर से आखिरी बात तो ऐसी बोलती, माता बहनों, कलेजे को चीरती हुई जाएगी, ऐसी बात बोल दी छोरी ने। यूं बोली है माँ, दो ही कारण बताए थे मैंने, आज तू मेरे कोख में कत्ल कराने जा रही है। पहला कारण तो खर्चे से डर गई होगी, अगर तू खर्चे से नहीं डरी तो जमाने से डर गई माँ। ये कलयुग का जमाना है, छोरी को जन्म दे दिया, परिवार में उन्नीस इक्कीस सवा बीत गई तो खानदान की इज्जत मिट्टी में मिल जाएगी। माँ तन्ने यह बात सोच भी कैसे ली? अरे जिस खानदान के अंदर जन्म लेने जा रही हूं, पंचायतों में न्याय करता है मेरा दादा, मेरे बाप को दुनिया सलाम करती है। और जिस घर से तू आई है मेरे नानके से, कितने अच्छे संस्कार मेरी नानी ने तेरे को दे करके भेजा है, तो फिर तूने सोच कैसे लिया तेरी कोख से निकम्मी और डिफॉल्टर औलाद पैदा हो जाएगी। एक बार जन्म दे दे मां, जहां तक हो सकेगा तेरी इज्जत के चार चांद लगाने का काम करूंगी। और आखिरी बात में छोरी की बोली, माताओं बहनों सिर्फ चार लाइनें बची है, उसके बाद फिर गिद्धे भंगड़े के भजन भी हमने गाने हैं, खुशी का माहौल है, लेकिन बेटी का प्रोग्राम है, बेटियों के बारे में इसलिए पहला भजन गा रहा हूं। कैसे? हाँ, और के बोली सुनिए ध्यान से। भाई के ब्याह में चोर मार दी, घणी रिस करके मैं चलूंगी। ये बोली है माँ, वक्त पे याद आऊंगी। ऐसे फंक्शन होया करे परिवार में, माँ ने बेटी की जरूरत, भाभी ने ननद की जरूरत, भाई ने बहन की जरूरत, और तू पछतावेगी, रोएगी, और यूं सोचेगी अगर आज मेरी बेटी यहाँ इस फंक्शन में होती तो न्यारे रंग चा लगता। माँ सोच ले कुछ मने जन्म दे दे। और के बोली अगली बात में, अरे भाई के ब्याह में यू चावल पार दी, मैं घणी रिस करके चलूंगी, भाभी ने देवी धाम दुखाऊं कोई भर के चलूंगी, तेरी बार रुकाई मैं सोने भरूं, इज्जत ते मर्डर करी चलूंगी, तेरी बार रुकाई सोने भरूं, इज्जत ते डर के चलूंगी, और नाम सिंह तीन लोग थारो मैं शुक्रिया करके चलूंगी, तेरी अगत चलावण ने सबके संतान देखना चाहूं सो, गर्भ से बाहर निकल के हिंदुस्तान देखना चाहूं सो। अरे माँ मुझे मरवावे ना, कोख में कत्ल करावे ना, मेरी कुल की बेल कटावे ना, तेरी शान देखना चाहूं सो, गर्भ से बाहर निकल के ये हिंदुस्तान देखना चाहूं सो माँ। बजा दो जोरदार ताली।
दोस्तों, मैं सिंगर फौजी करमवीर, आपने मेरा वीडियो देखा उसके लिए धन्यवाद। मेरा चैनल सब्सक्राइब कर दीजिए please. Thank you very much.